चलिए तो हम लोग बात कर रहेतें, N-C-A-I-T, कक्छा छटवी की सामाजी केवं राजनेतिक जीवन भाग एक, कक्छा छटवी की बॉक्स है, इसमें एकाई है, फर्ष्ट, तो इसमें हम लोग एकाई फर्ष्ट देख रहे हैं, इसमें बात करने वाले हम लोग बिवी तिता पहला चप्टर इसमें बिवी तिता, याद रखिए, ये बहुत ही सिंपल सब्दों में, सेल सब्दों में लिखी गई हैं, कक्छा छटवी, साथवी, आठी तक की, N-C-E-R-T की बुक्स जो होती हैं, बहुत ही सेल सब्दों में होती हैं, इसलिए आप लोग जाना टैंसन म बत लीजिएगा, एक कहानी के रुब में हम लोग पढ़ लेंगे, उसके बाद आपको लास्ट में इसका निस्करस बता दूँगा, ठीक है, और जब आप दोबारा सुनेंगे इस लेक्चर को, तो आप पूरा कॉंसेप्ट आपका क्लीर हो जाएगा, या आप अच्छे से स अध्या एक है इसमें विविवित्ता की समझ, अपनी रक्षा में चारों तरफ नजर दोड़ाईए, क्या कोई ऐसी साती है जो बिलकुल आपकी तरह दिखती हैं, इस पार्ट में आप पढ़ेनी के लोग एक दूसरे से कई मामलों में बेन होते हैं, बिना के बलक अलग दि क्यत्रों से गी आते हैं उनके धरम, रहन सायल, खानपान, भासा-तिवार आदी बिल्दिन होते हैं, इन बिन नताए हमारे जीवन को कई तरह से रोजचक और संब्स बनाते हैं, इन बिननताओं के कारणी भारत में विवित्ता हैं, जी और जीवन को किस तरह बहतर बनाती है भारत आपका बिवीद्टाओं वालादेस है क्या सभी तरह गिलाताय विवज्त करती है आपके तीन बच्चो ने ऊपर दे गए चित mechanism यह तीनों, ठीक, खाली बक्से में आप अपना चित बनाएं, क्या आप चित अंतीन चितनों जैसा ही हो, हो सकता है कि आपका चित इन तीनों से बहुत भिन हो, जैसा कि यह तीनों चित भी आपस में एक दूसरे से नहीं मिलते हैं, जैसा इसलिए कि हम इस सब का चितकारी करने का अपना अपना एक तरीका होता है जिस तरह हमारी चितकारी में बिर्नता है उसी तरह हमारी रूप रंग खान पाग आदी में विवित्ता होती है बिर्नता होती है ठीक है यही विवित्ता है अब बात करते हैं यह कहानी की रूप में अपनी अध्यापी का कि सहायता से यह प हुआ हूँ मिलती है सायद नहीं हो हाला कि ऐसा हुआ कि कई साथियों के कुछ जवाब आपके जवाबों से मिलते जुलते होंगे कितने साथियों को आपके जैसी किताब पढ़ना पसंद है आप की कच्छा के विद्याती को मिलाकर कितनी वात्साइब होते है इनमें इनसे से दोस्ती करना आपके लिए आसान होगा जो आप आपसे बहुत भिनने नीचे दी गई कहानी पढ़ें और इस बारे में सोचें मैंने इसे मजाग की तरह लिया है मजाग जो कि फटे पुराने कपड़े पहने वो छोटे से लड़के के लिए था जो जनपत की भीड भाड वा मेरे पीछे पीछे भागता और उस दिन की सुर्खियों को हिंदी अंग्रेजी के मिले जुले सब्दों में चिला कर सुनाता था इस बार मैं पटड़ी के सारे रुका और मैंने उससे हिंदी का अकवार मांगा उसका मुल खुला का खुला रहे गया उसने पूचा मतलब मैंने अकवार के पैसे देते हुए का क्योंकि क्यों तुमने क्या सुचा वह रुका पर आप लगते तो बड़े अंग्रेज हैं वह बोला मतलब की आप हिंदी पड़ भी सकते हैं हां बिलकुल पड़ सकता हूं इस बार में थोड़ा धीर होते हुए बोला मैं हिंदी बोल स सकता हूं पड़ सकता हूं और लिख भी सकता हूं मैंने स्कूल में दूसरे सब्जेक्ट के साथ हिंदी भी पढ़िए सब्जेक्ट उसने पूछा अब जो कभी स्कूल नहीं गया उसको मैं क्या समझाता कि सब्जेक्ट क्या होता है वह कुछ होता है मैंने सुरू किया ही थ मैंने भी अपने आपको टेपिक के साथ आंगे बढ़ने दिया अंगले दिन वह फिर वहां पर था वह मुस्करा रहा था मेरी तरफ हिंदी का अख़वार बढ़ाने ते हुए उसने का भया आपका अख़वार अब बताईए सब्जेक्ट क्या चीज है अंग्रेजी का यह सब उसकी जवान पर अजीब लग रहा था ऐसा लगा मानों अंग्रेजी में सब्चेक्ट सब्द का दूसरा अरत है फिर जाए उस अरत में हुआ है उसका फेयुक कर रहा था वह यह कुछ पढ़ाई लिखाई से संब्दित है मैंने कहा उसके बात चुकी बत्तिलाल हो गई थी तो मैंने पूचा तुम कभी स्कूल गए हो तो उसने का कभी नहीं फिर बात बढ़ते हुँ उसने गरब से का मैं जब इतना उंचा था तभी से मैंने काम करना सुरू कर दिया था उसने मेरी साइकल की कद्दी के बराबर अपने आपको नापा पहले मेरी मां मेरे साथ आती थी लेकिन अब मैं अकेले ही कर लेता हूँ अभी तुम्हारी माहा कहा हैं मैंने पूचा लेका करने ठीक पर तब तक बत्ती हरी हो गई थी और मैं चल पड़ा मैंने उसे अपने पीछे कहीं से चलाते हुँ सुना वह मेरट में है और उसके साथ बाकी टेर फिक किस सोर गु में दूब गया मेरा नाम समीर उसने अंगले दिन कहा बड़े सरमाते हुए मेरा नाम पूचा आपका नाम तु यह तु बड़े आश्चा की बात थी मेरी साइकल डग मगाई मेरा नाम भी समीर है लेकत ने बढ़ताया यानि कि मैंने बताया क्या उसकी आँखों में एकदम भनुमान तो अब से आप समीर एक और मैं समीर दो उसने खोष होते हुए कहा हाँ ठीक है मैंने जवाब दिया और अपना हाथ आँगे बड़ाया हाथ मिलाया मिलाओ समीर दो उसका छोटा सा हाथ मेरे हाथ में एक नन्य चिरिया की तरह समा गया मैं साइकल चला कर आँगे महसूस कर रहा था अंगले दिन उसके चहरे पर उसकी चिर्फ परचित मुस्कान नहीं थी मेरट में बड़ी गरवर हो गई थी उसने का वहाँ दंगों में बहुत लोग मारे गए मैंने मुक अखवार की सुर्खियों की तरफ देखा बड़े बड़े अक्चरों में लखा संपदायक दंगे लेकिन समीर मैंने सुरू ही किया था कि मैं मुस्लिम समी हूँ वह बोल पड़ा और मेरे सभी लोग मेरट में उसकी आखें बढ़ाई जब मैंने उसके कंदे पर हाथ रखा तो उसने नजर उपर नहीं उठाई तो आपको यहां देखना है समीर एक और समीर दो में अंतर क्या है क्या यह अंतर उन्हें दोस्त बनने से रूप पाए अंगले दिन वह चोराय पर नहीं था ना उसके अंगले दिन वह देखा ना ही आगे फिर कभी अंग्रेजी या हिंदी का कोई अकबार मुझे नहीं बत सकता है कि मेरा समीर दो आकिर कहा है जहां समीर एक अंग्रेजी एक को अंग्रेजी जांदा अच्छी आती वहीं समीर दो हिंदी बोलता है हलाकि दोनों की भासा है अलाग लग फिर भी दोनों एक दूसरे से बात कर पाए उन्होंने इसके लिए फिरयास किया क्योंकि उनके के लिए बात करना महत्पूर थी समीर एक और समीर दो की धार्मिक एवं सांस्कितिक पिष्ट भूमिया भी अलग लगें जहां समीर एक हिंदू है वहीं दूसरा समीर मुसल्मान है दौनों में दोस्ती हुई क्योंकि दौनों दोस्ती करना चाहते थे खान पान पहनावा धरम भासा आदी की ये बिन्नताएं बिवित्ता के बहलू है अपनी बिवित्धार्मिक और सांस्कितिक फिष्ट भूमियों के अलावा समीर एक और समीर दो कई अन्नमामलों में भी एक दूसरे से अलग थे उधारन के लिए समीर एक ने स्कूल में पढ़ाई की थी जबकि समीर समीर दो कोई स्कूल जाने का मौका भी मिला ही नहीं था अब आपने संभावता अपने इलाके में ऐसे कई लोगों को देखा हुआ जो गरीव हैं जिनकी भोजन घर और कपड़े के जरूरत भी पूरा नहीं उपाती है यह फरत उस ठाइक से अलग है जिसके बारे में हमने पहले पड़ा है यह विवित्ता का रोप नहीं है बलकि गैर बराबरी का रोप है गैर बराबरी का मतलब है कि कुछ लोगों के पास नावसर है और नहीं जमीन या पैसे जैसे संसादन दूसरों के पास है इसलिए गरीबी और अमीरी विवित्ता का रोप नहीं है यह लोग इस वटवारे का अधार था कि लोग किस किस तरह का खाम गरते हैं लोग जिस जाती में पैदा होते हैं उसे बदल नहीं सकते हैं उदारण के लिए अगर आप कुमहार के घर में पैदा हुए अगर आप कुमहार के घर में पैदा हो गई तो आपकी जाती कुमहार ही होती है आप बस वहीं बन सकती थी कोई ब्यक्ति जाती से जुड़ा अपना फैसा भी नहीं बदल सकता था इसलिए उस ग्यान के अलावा किसी अन ग्यान को हांसल करना शरूर ही नहीं समझा जाता था इसके गैर बराबरी पैदा हुई आप इस बारे में अंगले पाठों में पढ़ेगे वीवित्ता हमारे जीवन को कैसे समत करती है जैसे समीर एक और समीर दो दोस्त बने ठीक बैसे ही आपकी भी सहलिया होगी जो आपसे बहुत अलग होगी आपने साथ उनके गहर में अलग लग तरह का खाना खाया हुई उन उनके कपड़े पहन कर देखे होंगे तो थोड़ी बाउत उनकी भासाय मी सीखी होंगी आपने साथ तरह तरह की जानवर रानियों साथ से गटनाओं या भूतों की कहानियां पसंद होगी संभा होई कि आपको खुद कहानी बनाना भी पसंद होगा एक अच्छी कहानी पढ बीडान देटे औस क्छ लोग जंगल में जानवरों के द्रदिक रहे और उन्होंने जानबर की दोस्ति लड़ाई के बारे में कहानियां लिख私 अनन लोगों या कहानी सुनाने बालों को ऐसी जगह पर रखना रहना पड़ जाए पड़े जहां लोग केवल दो हिरन की कपड़े बहनते हैं लाल सपेद एक तरह का खाना खाते हैं साइद आलू समा रूप से केवल दो सुपक्षी को पालते हैं दारन के लिए हिरन और केवल साप सेड़ी खिल से अपना वन्रुवजन करते हैं ऐसी जगह रहकर विख्यासी कहानी यह लिख पाएंगे भारत में विवित्ता भारत में विवित्ता का देश है हम विविन भासाएं बोलते हैं विविन पिकार का खाना काते हैं अलग लग तिवार मनाते हैं और विविन विन धर्मों का पालन करते हैं लेकिन गहराई से सोचें तो वास्तों में हम एक ही तरह की चीज़ें करते हैं केवाल हमारे करने के तरीके अलगलाने हमें विवित्ता को कैसे समझें हम विवित्ता को कैसे समझें करीब दो सबा दो सो बस पहले जब रेल हवाई जयाज बस और कार हमारे जीवन का इस्सा नहीं थे तब भी लोग संसार के एक भाग से दूसरे भाग की यात्रा करते थे बे जबीन की तलास में या फिर व्यापार के लिये की जाती थी चुकि यात्रा में बहुत समय लगता था इसलिए लोग नई जगए पर अक्सर काफी लंबे समय तक ठर जाते थे इसके अलावा सूखे और अकाल के कारण भी कई बार लोग अपना घरवार छोड़ कर देते थे उन्हें जब पेट भर खाना तक नहीं मिलता था तो बे नई जगए जाकर बश्चाते थे कुछ लोग काम की तलास में और कुछ योद्ध के कारण घर छोड़ देते थे लोग जब नई जगए बसना शुरूं करते थे तो उनके रहन तहन में थोड़ा बदलाव आ जाता था कुछ चीजें पे नई जगए की अपना लेते थे कुछ चीजों में पुराने धर्रे पर ही चलते रहते थे इस तरह उनकी भासा जबोजन संगीत धर्म आदी में नई फुराने का मिस्रन होता रहते था उनकी संसकिति और नई जगए की संसकिति में आधान विधान होता और दीरी देरी एक मिसरत यानि मिली जुली संसकिती उपर्ती थी अलग-अलग छित्रों का इतियास देखें तो हमें पता चलता है कि किस तरह विविन संस्कितिक तुरवावों वहां के जीवन और संस्किति को आकार दने में एकदान किया है इस तरह से कई छित अपने विश्ष्ट इतियास के कारण विवित्ता संपन हो जाते थे ठीक इसी पकार लोग अलग-अलग तरगी भोगलिक इस्तितियों से किस पकार सामानजस से बैठाते हैं उससे भी विवित्ता उत्पन होती है वो धारन के लिए समुद्ध के पास रहने में और पहाड़ी इलाके में रहने में बड़ा फरक है ना केबल वहां के लोगों के कपड़ों और खान-पान की आदतों में फरक होगा बलकि जिस तरह का काम बे करेंगे बेवी अलग होंगे सहरों में एकसर लोग यह भूल जाते हैं कि उनका जीवन उनके बहुत तिक बातावर्ण से किस तरह गहराई से जुड़ा हुआ है ऐसा इसलिए कि सहरों में लोग बेले ही अपनी सबजी या ना जो आते हैं बे इन चीजों के लिए बाजार पर भी परी नहरवार रहते हैं आईए भारत के दो भागों लद्दाग और के उधारन के जरीए यह समझने की कौसिस करें कि किसी जित की बिवित्ता पर उसके इतिहासिक और वहुलिक कारकों का क्या असर पढ़ता है लद्दाग उचे पहाड़ों वाले रेगिस्थानी इलाके हैं ठीक है लद्दाग जम्मू कस्मीर के फूर्वी हिस्से में पहाड़ियों में बसाईक रेगिस्थानी इलाका है यहाँ पर बहुत ही कम खेती संभाव क्योंकि इस छेत में वारिस बिलकुल नहीं होती है और यह इलाका हर बस काफी लंबी समय तक वर्व से ड़का रहता है इस छेत में बहुत ही कम पेड़ों पाते हैं पीने के पानी के लिए लोग गर्मी के महिनों में फिगल्धन वाली वर्व पर निर्वर रहते हैं यहाँ के लोग एक खास किस्म की बकरी पालते हैं जिसे फस्मीना उन मिलता है यह उन कीमती है इसलिए फस्मीना साल बड़ी बहेंगी होकती है लद्दाक के लोग बड़ी सावधानी से इस उन को इकटर करके कस्मीर के ब्यापारियों को बैंतेते हैं मुक्ता कस्मीर में ही पस्मीना सालें बुनी जाते हैं यहां के लोग दूसरे बने पदार जैचे मक्खन चीज एवन मास खाते हैं हर एक परिवार के पांक सक्थ गाय कि बकरी और याक हैं रेखिस्थान होने का यह मतलब नहीं है कि ब्यापारी एहां आने के लिए आकर सिर्थ नहीं हुई लद्दाक तो ब्यापार के लिए एक अच्छा रास्ता माना गया है क्योंकि यहां कई घाटियां जिनसे गोजर कर मद देशिया के काफिले उस इलाके में पहुंचे थे जिसे आज तिबबत कहते हैं एक काफले अपने हाँ अपने साथ मसालें कच्चा रेसम दरियां आदी लेकर चलते थे लगदाक के रास्ते ही बहुत धरम तिबबत पहुंचा लगदाक को छोटा तिबबत भी कहते हैं करीब 400 साल पहले यहां पर लोगों का इसलाम धरम से परिचे हुगा और अब यहां अच्छी खासी संक्या में मुसल्वान रहते हैं लगदाक में गानों और कविताओं का बहुत ही संब्ध मौकिक संग रहे तिबबत का गरंद केसर सागा लगदाक में काफी बिचले थे इसके इस्थानिय रूप को मुसल्वान और बहुत दोनों में ही लोग गाते हैं उन पर नाटक खिलते हैं जाद रूखे एक पसमीना साल बुंती में है अब बात करते हैं केरल केरल भारत के दच्च्छी फश्च्वी कौने में बसा हुआ एक राज्य है यह है एक तरफ समुद से गिरा हुआ है और दूसरी तब पहाड़ियों से इन पहाड़ियों वो बिवित पेकार के मसाले जैसे काली में लॉंग इलाची आदी होगा जाती है इन मसालों के कारण एच्चित व्यापारियों के लिए बहुत ही आकरसक बना हुआ है सबसे पहले अरभी और यहुदी व्यापारी केरल आए ऐसा माना जाता है कि इसा मसी के धर्म दूद संद थौमस लगवक 2000 साल पहले यहाँ आए भारत में इसाई धर्म लाने का सरे उन्हीं को जाता है अरभ से कई व्यापारी यहाँ आकर बस गए एमन बतूता ने जो करीब 700 साल पहले यहाँ आए अपने यात्रा वितांत में मुसल्वानों की जीवन का विबरन देते हुए लिखा है यह मुसल्वान समुदाय की यहाँ बड़ी इज्जित थी वासको डीगामा पानी के जहाँ से यहाँ पहुचे जो पुर्दगालियों ने यूरोप से भारत तक समुद्री रास्ता जाने इन सभी इतियासिक प्रवावों के कारण केरल के लोग बिभिन धर्मों का पालन करते हैं जिनमें यहूदी इसलाम, इसाई, हिंदू, बौध धर्म सामिल है चीन के ब्यापारी भी केरल आए यहाँ पर मचली पकड़ने के लिए जो जाल इस्तिमाल किया जाते हैं विच्चीनी जालों से हूबाहू मिलते हैं, उन्हें चीना वला कहते हैं तलने के लिए लोग जो बरतन इस्तिमाल करते हैं, उसे चीना पट्टी कहते हैं इसमें चीन सब्दिक इस बात की और इसारा करता है, कि उसकी उत्पत्ति कहां भी होगी केरल की उग जाओ जमीन और जलबायू चावल की खेते के लिए बहुत उप्युक्त है रोहा के अधिकता लोग मचली सब्ची चावल खाते हैं केरल की केरल में मनाय जाने वाले तिवार ओडम का एक विसिस आकर सन यह ओडम खेल तिवार जो मनाते हैं कई बार पूशा जा चुका है ओडम कहां का है तो केरल ठीक है जहां केरल और लद्दा की वहगोलिक स्थितियां एक दूसरे से बिलकुल अलगें वही हम यह भी देखते हैं कि दोनों चित्रों के इतियास में एक ही फिकार के सांस्कितिक पिरवाव हैं दोनों ही छित्रों को चीन और अरब से आने वाले वियापारियों ने फिरवावित किया है जहां केरल की वहगोलिक स्थितिटी ने मसालों की 2019ी खीती संभव बनाई वहीं लद्दा की विशह से भोगोलिक इस्तिति और उन ने ब्यापारियों को अपनी वर्खी जाए इस तरह पता चलता है कि किसी भी चित के सांस्कितिक जीवन का उसके इतिहास और भोगोल से प्रया गहरा इस्ता होता है बिवित संस्कितियों का फ्रभाव के केवल बीते कुछ हुए कल की बात नहीं है हमारे वर्ख्मा जीवन का धार ही काम के लिए एक जगए से दूसरी जगए जाना है हर एक कदम के साथ हमारे सांस के तिकरीती रवाज वो जीने का तरीका धीरे धीरे उन नए छेतरों का हिस्सा बन जाते हैं जह हम पहुंचते हैं ठीक इसी तरह अपने पडोस में हम अलग-अलग समधाय के लोगों के साथ रहते हैं अपने रोज मर्या की जीवन में हम मिल जुलकर काम करते हैं जमीन और एक दूसरे की रीती रवाय और परंपराओं में घुल जाते हैं वीवित्ता में एकता भारत की वीवित्ता या अनेकता उसकी तागत का स्रोत माना जाता है जब अंग्रेजों का भारत पर राच था तो विविन धरम भासा और चित की महलाओ पुरसों ने अंग्रेजों के ख्लाप मिलकर लड़ाई लड़ी थे भारत के सुद्धन्तता संग्राब में अलग अलग फरवेसों के लोग सांबल थे उन्होंने एकजुट होकर आंधुलन क किया एकटे जेल गए और अंग्रेजों का अलग अलग तरीके से बिरूट किया अंग्रेजों ने सोचा था कि विभारत के लोग में फूट डाल सकते हैं किम्कि उनमें काफी विवित्ता हैं और इस तरह उनका राच चलता रहेगा मगर लोगों ने दिखला दिया कि वे एक दूसरे से चाहे कितने भी बिननों अंग्रेजों के खिलाब लड़ी जाने वाली लड़ाई के विसब एक थे दिन खून के हमारे प्यारे ना भूल जाना खुसियों में अपनी हम पर आसु बहा के जाना सेयाद ने हमारे चुन-चुन के फूट दोड़े वीरान इन चमन में कोई गुल खिला के जाना जलियां बाग में सोनी पड़ी कब पर दिया जला के जाना दिन खून के हमारे प्यारे ना भूल जाना हिंदू और मुसलिम की होती है आज खोली बहते हैं एक रंग में दामन भीगो के जाना दिन खून के हमारे भूल ना जाना कुछ जेल में पड़े, कुछ कब्व में गड़े, दो बूंद आसु उन पर फ्यारे बहा के जाना, दिन खून के हमारे फ्यारे ना भूल जाना, भारतिये जन्नाट संग इप्टा द्वारा ही लेका, ठीर, तो ये था हमारा, बीवित्ता में एकता, ये गीत, आमरेस्तर में ह हुए जलिया वाला बाग, हत्याकांड के बाद गाय गया था, इस हत्याकांड में एक बेटिस जनरल ने, उन सांती पी ये नेत्थे लोगों पर खुले आम गोलियां चलवा दी थी, जो बाग में एक खट्टे होकर सभा कर रहे थे, महला पुरोस हिंदू-मुसलिम, जाने गई और उस से भी ज्यादा गायल हुए, यह गीत उन सहीदों की याद में गया गया था, सुतंता संग्राम के दौरान उभरते गीत और चिन विवित्ता के पदी हमारा विश्वास बनाय रखते हैं, क्या आप भारती जंडे की कहानी जानते हैं, सुतंता संग्राम के दौरान ही भारत के जंडे ही परिकल्पना की गई थी, इस जंडे कुछ सारे भारत के में लोगों ने अंग्रेजों के खलाब इस्तिमाल किया था, जवाहलाल नहरू ने अपनी किताब भारत की खोज में लखाया, कि भारती ये एकता कोई बाहर से थोपी हुई चीज नहीं है, बलकि ये है, बहुत ही गहरी है, जिसके अंदर अलग-लग तरह की विश्वास, उपिताओं को स्विकार करने की भावना, इसमें बीवित्ता को पहचानना और पुरसान किया जाता है, ये नहरू ही थे, जिनोंने भारत की बीवित्ता का वर्डन कहते हुए, अनेकता में इकता का विचार हमें दिया, घी, रवेनाट टेगोर द्वारा रचित हमारा राष्टगान भी भारती एकता का एक अभी व्यक्ती राष्टी है, राष्टगान किस तरह से एकता का बटन है, इससे अपने सब्दों में लेखे, घी, लेे, फिर आपके अभ्यास में नहीं Mac अपने अलाकम में बनाए जाने वाले विभिन तेवारों की सूची बनाए। इन्मेंसे कौन कौन से तेवार सभी सबुदय है उद्वारा कोमन है मतलब अपने जो छेथ है आपके जीवन को कैसे बहुतर मतले तिए? है कि सभी समुदाय में जो तेवार मनाई जाते हैं कि आपके विचार में भारत की सम्रद्देवंवेदी विविद विरासत आपकी जीवन को कैसे बेहतर बनाती है आपके अनुसार अनेक्ता में एक्ता का विचार भारत के लिए कैसे उपयुक्त है भारत की कोज किताब से लिए गए इस बाक्यान समय नहरू भारत की एक्ता के बार में क्या कहना चाहते है थरह जलिया वाला वाग अत्याकान के उपर लिखे गए गाने को उस पंक् भोगलि कार को सोनख ने प्रभावित किया। क्या यह थी आता खुब्ली, कारक आपस में एक बाद दो बार सुनिए लेक्टर को अपने आप मालू चल जाएगा कि क्या बोल रहा है चप्टर ठीक अब आंगे लिए चप्टर त्रिसमें हम लोगों ने जान लिए विवित्ता की एक सिंपल साधारन सब्दों में समझ आंगे हम बात करेंगे विवित्ता और विवित्ता त्यू?